शांती जीवन का परम लक्ष नहीं है, ये सबसे बुन्यादी ज़रूरत है। अगर आपने इसे जीवन का परम लक्ष माना, तो आपको मरने के बाद ही शांती मिलेगी। अगर आज आप आनन लेना चाहते हैं अपने डिनर का, या पार्क में सैर करने का, या असपास के लोगों के साथ का, तो आपको कम से कम शांत तो होना ही होगा। अपने जीवन के इस खुदरती पहलू को इतना गूर न समझें। अपने अंदर शांती का वातावरन बनाना आपकी अपनी जिम्मेदारी है। ऐसे साधन मौझूद हैं, जिनसे आप अपने भीतर शांती का वातावरन तयार कर सकते हैं। अगर आप हर दिन कुछ मिंटों का समय लगाने को तयार हैं, अपनी खुद की आंतरिक खुशाली के लिए तो शांत रहना स्वाभाविक होगा। आपने जो इकठा किया है, वो आपका हो सकता है, लेकिन कभी भी आप नहीं। अगर लोग अपनी बुद्धी पर गलत पहचानों का बोज नहीं डालते, जैसे शरीर, परिवार, समुदाय, शिक्षा, जाती, वन्ष, देश, यहां तक कि जिस प्रजाती के हम हैं, और लाखों दूसरी पहचाने जो हम जीवन में बना लेते हैं, तब जीवन सहज ही अप पहचान जोड लेते हैं, जो आप नहीं हैं, तो आपका मन एक एक्सप्रेस गाड़ी की तरह हो जाता है, जिसे आप रोक नहीं सकते, अब आप ब्रेक लगाना चाहते हैं, लेकिन वो काम नहीं करते, सबसे पहले आपको अपना पैर एक्सलरेटर से हटाना होगा, हर दिन कम से कम पाँच मिनिट तक खुद को याद दिलाइए, कि आपके पास जो कुछ भी है, आपका हैंड बैग, आपका पैसा, आपका पहचान पत्र, रिष्टे, आपके दिल का भारीपन, आपका अपना शरीर, इन चीजों को आपने एक अरसे के दौरान इकठा किया है, पहचान अपन से ध्यान की ओर बढ़ने लगेंगे, नाड़ी शुद्धी का अर्थ है, नाड़ियों को शुद्ध करने की प्रक्रिया, जब हम कहते हैं नाड़ी, तो हम 72,000 नाड़ियों की बात नहीं कर रहे, क्योंकि ये 72,000 नाड़ियां दो बुन्यादी नाड़ियों से निकली ह जो हैं पिंगाला और इडा